ये है Gujarat का केवड़िया स्टेशन। ये स्टेशन बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर आठ ट्रेनें आने के लिए तैयार खड़ी हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में। सरदार बल्लभ भाई पटेल के लिए ये जगह फेमस है, क्योंकि इसी के पास में है सबसे ऊंची मूर्ति, यानी लौह पुरुष की सबसे ऊंची मूर्ति, जो कि दुनिया में अपना रिकॉर्ड कायम किए हुए है। इसका उद्घाटन होने जा रहा है। यहाँ पर स्टेशन देखिए और आसपास का इलाका देखिए, ये देखिए किस तरीके से सरदार बल्लभ भाई पटेल की मूर्ति को सजाया गया है। और यहाँ जो भीमकाय मूर्ति देखने आने वाले लोगों के लिए ट्रेन कनेक्टिविटी का बंदोबस्त किया गया है। और केवड़िया को रेल मैप में लाने के लिए डभोई चांदोद रेलवे लाइन को ब्रॉडगेज में बदला गया है। और ये है नया नवेला स्टेशन। आप देखिए किस तरीके से इसको तैयार किया गया है और ये स्टेशन पूरी तरीके से बनकर तैयार हो गया है। केवड़िया Rail Station देश का पहला ऐसा Rail Station है जिसको ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से स्टेशन को तैयार किया गया है। केवड़िया को रेलवे के मैप से जोड़ने के साथ ही इस इलाके में मौजूद कई आदिवासी जनजातियों को देश की प्रगति में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। इसी के साथ यहाँ पर देखिए ट्रेन तैयार है, इंजन तैयार कर लिया गया है और यहाँ से हम कह सकते हैं मेमू ट्रेन भी चलाई जा रही है। और केवड़िया के लिए देश के अलग-अलग हिस्सों में ट्रेनें तैयार कर ली गई हैं। ये केवड़िया स्टेशन का नज़ारा है और यहाँ पर तैयारियां चल रही हैं और आठ ट्रेनों को प्रधानमंत्री हरी झंडी दिखा रहे हैं। केवड़िया से वाराणसी के बीच में साप्ताहिक महामना एक्सप्रेस भी चलाई जाएगी। केवड़िया के लिए एक और ट्रेन चल रही है, दादर केवड़िया एक्सप्रेस, जो रोज चलेगी। केवड़िया के लिए एक ट्रेन खास है जो चलेगी, अहमदाबाद से केवड़िया जनशताब्दी एक्सप्रेस। इसमें विस्टाडोम कोचेज लगाई गई हैं। और राजधानी दिल्ली से हजरत निजामुद्दीन के लिए केवड़िया को जोड़ा जा रहा है। इसके लिए निजामुद्दीन केवड़िया संपर्क क्रांति एक्सप्रेस हफ्ते में दो दिन चलाई जा रही है। पांचवी ट्रेन हम कह सकते हैं केवड़िया से रीवा के लिए केवड़िया रीवा एक्सप्रेस, जो हफ्ते में एक बार चलेगी। और ये देखिए किस तरीके से केवड़िया स्टेशन का नज़ारा है। और छठी ट्रेन की अगर हम बात करें तो चेन्नई केवड़िया एक्सप्रेस है जो हफ्ते में एक दिन चलेगी।
इसी तरीके से प्रताप नगर केवड़िया मेमू ट्रेन जो रोज़ चलाई जाएगी। केवड़िया से प्रताप नगर के लिए एक और मेमू ट्रेन रोज़ चलेगी। तो कुल मिलाकर देखें तो देश को एक सूत्र में बांधने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टेचू ऑफ यूनिटी को देश के अलग अलग हिस्सों से सीधा सीधा जोड़ने के लिए भारतीय रेलवे ने ज़बरदस्त प्रयास किया है। और केवड़िया की जब हम बात करते हैं तो केवड़िया देश के टूरिस्ट मैप में अपनी जगह बना चुका है। और इस पूरा जो Rail Station तैयार किया गया है, अगर हम उसकी बात करें तो तकरीबन 20 करोड़ रुपए की लागत आई है। और जो रेलवे लाइन कनेक्ट कर रही है वो केवड़िया से चांदोद, मोरिया, तिलकवाड़ा और गणेश्वर, तो ये जो हम कह सकते हैं चांदोद और दबोई के बीच में जो नैरो गेज रेलवे लाइन थी उसको ब्रॉड गेज में कन्वर्ट कर दिया गया है। और चांदोद से केवड़िया के बीच में 32 किलोमीटर का जो ब्रॉड गेज लाइन है वो नई लाइन डाली गई, क्योंकि केवड़िया पहली दफ़ा जो है रेल मैप में आया है, इससे पहले रेल मैप पे नहीं था। और जो स्टेशन बनाया गया, स्टेशन की बिल्डिंग हम कह सकते हैं कि तीन मंजिला है। पहले दो मंजिलें जो हैं उन पर पैसेंजर्स के लिए तमाम सुविधाएं हैं और तीसरी जो मंजिल है उस पर आर्ट गैलरी बनाई जा रही है। और ये देखिए, ये स्टेशन है दभोई जो बनकर तैयार हो गया है, यानी पूरी तरीके से बनाया गया है। और जो नैरो लाइन थी उसको कन्वर्ट किया गया है। दभोई स्टेशन पूरी तरीके से काया पलट हो गई है, यानी कायाकल्प हो गई है इसकी, और एक अलग तरीके का रंग रूप दिया गया है। देखिए, अलग अलग एंगल से हम आपको दिखा रहे हैं कि डभोई किस तरीके का स्टेशन हो चुका है। ज़बरदस्त है और बेहतरीन है। तो डभोई को आप देखिए और इसी के साथ हम आपको चांदोद भी दिखाएंगे कि चांदोद के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा थोड़ा। इस समय डभोई को देखिए किस तरीके से यहाँ पर काम चल रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री खुद इसको राष्ट्र को सौंपने जा रहे हैं। तो डभोई में चहल पहल है और यहाँ की जो चहल पहल है वो दिखा रही है कि पूरे देश में किस तरीके का अट्रैक्शन बन रहा है केवड़िया के लिए। और केवड़िया की बात करें तो केवड़िया एक छोटा सा कस्बा है और ये कस्बा इसलिए खास है क्योंकि सरदार सरोवर डैम के पास में है ये, और यहाँ पर दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है जिसको देखने के लिए भारी संख्या में टूरिस्ट आते हैं। तो डभोई डभोई स्टेशन को आप देखिए, बार बार देखिए, क्योंकि ये ज़बरदस्त है। और इस तरीके का जो रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया गया है, वो कहीं ना कहीं तमाम लोगों को फ़ायदा देगा, आम आदमी को फ़ायदा देगा, क्योंकि इस इलाके में जनजातीय आबादी है और जनजातीय आबादी को इसका फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि ये अगर हम पूरे सेक्शन की बात करें तो चांदोद से केवड़िया के लिए जो नई ब्रॉडगेज लाइन डाली गई है, वो तो पड़ी ही है। साथ ही साथ हम कह सकते हैं कि जो प्रताप नगर केवड़िया रेल सेक्शन, उसका विद्युतीकरण भी किया गया है। यहाँ पर स्टेशन पर भी सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति लगाई गई है, फाउंटेन्स काम करने लगे हैं और इसमें हम कह सकते हैं कि शाम होते होते पूरा स्टेशन दूधिया रोशनी में रंग बिरंगी रोशनी से नहा रहा है, क्योंकि ये जगह देश के मैप पर आने जा रही है, रेलवे के मैप पर आने जा रही है। देश का जो रेलवे मैप है उस पर आ रही है और पूरी तैयारी कर ली गई है। तो यहाँ पर निश्चित तौर पर कहा जा सकता है केवड़िया, चांदोद, मोरिया, तिलकवाड़ा और ये चांदोद Rail Station है। इसको ब्रॉड गेज लाइन पर ला दिया गया है। स्टेशन पूरी तरीके से बदल गया है, नई बिल्डिंग है और बड़ी तेज़ी से यहाँ पर काम किया गया है, क्योंकि 2018 में ही इस रेल सेक्शन को नया करने की बात शुरू की गई थी। 2017 के बजट में इसको मंजूरी मिली थी और उसके बाद ये पूरा का पूरा रेल सेक्शन तैयार है और यहाँ पर ट्रेन खड़ी हुई है, विस्टाडोम ट्रेन है जो केवड़िया और अहमदाबाद के बीच में चलेगी, जनशताब्दी एक्सप्रेस है। और अंदर की देखिए किस तरीके का नज़ारा दिखेगा। बिल्कुल ज़बरदस्त ट्रेन है, टूरिस्ट के लिए खास अट्रैक्शन होगी। इस इलाके में आने वाले लोग इस ट्रेन में चढ़ना चाहेंगे, इस ट्रेन में सवारी करना चाहेंगे। बड़ी आरामदायक ट्रेन लग रही है। और अगर हम इस इलाके की बात करें तो नरेंद्र मोदी जो कि प्रधानमंत्री हैं, उनका खास लगाव है इस इलाके से। और यहाँ पर जो भीमकाय मूर्ति है उसको आप देख सकते हैं, छोटा सा हिस्सा है। और ये देखिए, मूर्ति से कुछ दूरी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद खड़े हुए हैं। और हम निश्चित तौर पर कह सकते हैं सत्रह जनवरी को ये इलाका भारतीय रेलवे के मैप पर आ जाएगा, एक नई पहचान के साथ और एक नई उमंग के साथ।